गला घोटने का तरीका मोबाइल में सर्च कर अपनी पत्नी की हत्या करने वाले आरोपी पति का जमानत प्रार्थना पत्र न्यायालय सत्र न्यायाधीश जनपद हापुड़ ने निरस्त कर दिया, जिससे हत्यारोपी की मुश्किलें बढ़ गई हैं। आरोपी विकास शर्मा पुत्र रामदत्त शर्मा ने जमानत पर रिहा होने के लिए न्यायालय में जमानत प्रार्थना पत्र दिया था, जिसे सत्र न्यायाधीश हापुड़ रविंद्र कुमार-I ने बुधवार को निरस्त कर दिया। आरोपी ने हापुड़ के आर्यनगर निवासी 35 वर्षीय सोनिया की निजामपुर में अपनी प्रेमिका के साथ मिलकर हत्या की थी, जिसे बदमाशों द्वारा लूट कर हत्या करने का रूप दिया गया था, लेकिन पुलिस जांच में सब स्पष्ट हो गया। मामला पिछले वर्ष 30 दिसंबर का है, जब हापुड़ के निजामपुर के पास सर्विस मार्ग पर शाम करीब 8 बजे कार सवार दंपति के साथ लूट की घटना की खबर मिलने से क्षेत्र में सनसनी मच गई। मोदीनगर निवासी पति विकास शर्मा ने पुलिस को जानकारी दी थी कि बाइक सवार बदमाशों ने उनकी गाड़ी को रोक लिया और पचास हजार रुपये की लूट के बाद उसकी पत्नी की गला दबाकर हत्या कर दी। पुलिस ने जब मामले की गहनता से जांच की तो दूध का दूध और पानी का पानी हो गया और पति विकास शर्मा ने वारदात को स्वीकार कर लिया। विकास शर्मा पुत्र रामदत्त शर्मा मोदीनगर के आनंद विहार का रहने वाला है, जिसकी शादी 10 साल पहले हापुड़ के मोहल्ला आर्यनगर निवासी 35 वर्षीय सोनिया के साथ हुई थी। विकास शर्मा दवा कंपनी में कार्य करता था, जिसका एक महिला कर्मचारी के साथ प्रेम प्रसंग शुरू हो गया। ऐसे में विकास ने अपनी पत्नी को मौत के घाट उतारने की साजिश रची। के लिए उसने अपने मोबाइल में जहर, गला घोंटकर मौत के घाट उतारने जैसी कई चीजें सर्च की। पुलिस ने जब विकास का मोबाइल खंगाला तो ये सारी बातें सामने आईं। इसी के साथ पुलिस को विकास के मोबाइल से डिवोर्स एग्रीमेंट भी बरामद हुआ। तत्कालीन पुलिस अधीक्षक दीपक भूकर के अनुसार मोदीनगर से चलते वक्त विकास ने सारी योजना तैयार कर ली थी और मौका देखकर अपनी प्रेमिका के साथ अपनी पत्नी को मौत के घाट उतार दिया। पुलिस ने मृतका के पिता त्रिलोकचंद की तहरीर के आधार पर मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू की और आरोपी पति विकास शर्मा को गिरफ्तार कर लिया, जिसका जमानत प्रार्थना पत्र निरस्त हो गया। ऐसे में हत्यारोपी की मुश्किलें बढ़ गई हैं।